তার মানে এখন যারা যাদের দরখাস্ত করতে বলা হচ্ছে, তার মানে তারা যেই দরখাস্ত করবেন সঙ্গে সঙ্গে তারা নাগরিক থাকা সত্ত্বেও আপনারা বেআইনি অনুপ্রবেশকারী হয়ে যাবেন, সবটাই বেআইনি ডিক্লেয়ার হয়ে যাবে, আপনাদের কোনো অধিকার থাকবে না।
देश की मांग है कि CAA को वापस लिया जाए। हम किसी हालत में अपने बच्चों की नौकरियां, अपने बच्चों के रोजगार दूसरे देश के लोगों को किसी हालत में नहीं देंगे।
ममता बनर्जी इस इलेक्शन कैंपेन की रैली में कह रही है कि CAA को हटाना पड़ेगा, नहीं तो आप लोग जो अभी इस देश में रह रहे हो, आप लोग इंक्लूडिंग मैं भी, सभी इलीगल इमिग्रेंट्स बन जाएंगे। केजरीवाल जी का कहना है कि इतने लोगों को देश में अगर लाएंगे तो उनको रहने कहाँ देंगे, और भी काफ़ी कुछ। और नतीजा प्रोटेस्ट्स, प्रोटेस्ट्स और भी प्रोटेस्ट। पर यह हो क्या रहा है? मेरा एक ही सवाल है कि जो ये प्रोटेस्ट हो रहा है, क्या ये CAA के सही जानकारी के साथ हो रहा है? जो भी इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, क्या वो सही है? क्या आपने इसकी जांच की? आज के इस video में हम चार क्वेश्चंस को आंसर करेंगे जिससे आपको CAA को समझने में आसानी हो। पहला सवाल कि आखिर ये CAA है क्या? दूसरा, इसके जरिए कौन-कौन सा बदलाव आ रहा है? तीसरा, ये बिल इतना कंट्रोवर्शियल क्यों है? और चौथा और सबसे ज़रूरी ये कि CAA के आने से क्या-क्या नहीं होगा। बहुत से लॉ एंट्रेंसेस आ रहे हैं, तो video को अंत तक ज़रूर देखना ताकि ये कॉन्सेप्ट आपको पानी जैसा लगे, प्लेन एंड सिंपल। मैं हूं अन्वेषा और आप देख रहे हैं ASLC Institute का यूट्यूब चैनल लूसिड स्ट्रीमिंग। तो सबसे पहला सवाल कि CAA आखिर है क्या? CAA यानी कि Citizenship Amendment Act 1955 में बने Citizenship Act का अमेंडमेंट है, जो पांच तरीका बताता है जिससे कोई पर्सन जो किसी और देश का रहने वाला है वह भारतीय नागरिक बन सकता है। और वो पांच प्रोसेसेस है by birth, descent, registration, naturalisation और इनकॉर्पोरेशन ऑफ टेरिटरी। यानी कि अगर कोई भारत में जन्म लेता है, किसी भारतीय का वह वंशज है या भारत में रहने के वजह से एज सिटीजन खुद को रजिस्टर करवाकर भारत का सिटीजन बन सकता है। इसके अलावा नेचुरलाइजेशन के जरिए भी सिटीजन बन सकता है। इसका मतलब ये कि अगर कोई टोटल 14 साल में से एग्रीगेट 11 साल भारत में बिताता है तो वह citizenship के लिए अप्लाई कर सिटीजन बन सकता है, पर वह इलीगल इमिग्रेंट नहीं होना चाहिए। और साथ में और कुछ कंडीशंस भी है जिनको फुलफिल करना होगा। और पांचवा तरीका ये कहता है कि अगर भारत के अंदर कोई टेरिटरी ऐड होता है तो उस टेरिटरी के लोग इंडियन सिटीजन्स होंगे। तो ये पांच तरीके हैं जिससे India किसी फॉरेन नेशनल को इंडियन citizenship एक्वायर करना अलाउ करता है।
अब दूसरा सवाल कि 2019 के CAA के जरिए कौन-कौन सा बदलाव आ रहा है। फर्स्ट, India के तीन नेबरिंग कंट्रीज पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से जितने भी हिंदू, सिख, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट, जैन और पारसी धर्म के लोग 31 दिसंबर 2014 से पहले India में माइग्रेट कर चुके हैं, 2019 का Amendment Act उन्हें citizenship देने के बारे में बात करता है। दूसरा, जिन कम्युनिटीज के नाम मैंने बताए, अगर वह लोग अपने देश में रिलीजियस पर्सिक्यूशन यानी कि धर्म के आधार पर अत्याचार के डर से India आ जाते हैं तो उन्हें citizenship जल्दी दी जाएगी। इस नए एक्ट के थ्रू जो 11 साल India में रहने की रिक्वायरमेंट थी, नेचुरलाइजेशन प्रोसेस के जरिए citizenship एक्वायर करने के लिए इन कम्युनिटीज के लोगों के लिए इस नियम को रिलैक्स कर 5 साल बना दिया गया है। तीसरा, इस एक्ट के जरिए ओवरसीज सिटीजन ऑफ India के रजिस्ट्रेशन को कैंसिल किया जा सकता है अगर वह CAA या किसी अन्य एप्लीकेबल इंडियन लॉज का वायलेशन करते हैं तो। ओवरसीज सिटीजन्स वो है जो इंडियंस तो है पर वह India के सिटीजन ना होकर किसी दूसरे स्टेट के सिटीजन्स है। ओसीआई कार्ड होल्डर्स का बेनिफिट ये है कि इंडियन ओरिजिन के होने के नाते वह India में कभी भी आ जा सकते हैं, यहाँ काम कर सकते हैं और पढ़ाई भी कर सकते हैं। चौथा, आसाम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा के जितने भी tribal communities six schedule of the Indian constitution में इंक्लूडेड है, उन पर CAA लागू नहीं होगा। पांचवा, पाकिस्तान के अहमदिया, अफगानिस्तान के हजारा, म्यांमार के रोहिंग्या लोगों को CAA के थ्रू ये रिड्यूस्ड रेसिडेंस पीरियड का बेनिफिट नहीं मिलेगा, यानी कि इन तीन कंट्रीज के Muslims को ये बेनिफिट नहीं मिलेगा। अब तीसरा सवाल ये है कि इस बिल को लेके इतनी कंट्रोवर्सी क्यों है? देखिए, जो मेन कंट्रोवर्सी है वो है Muslims को citizenship ना देने को लेकर, और इसके लिए हमारे सरकार का ये कहना है कि जिन तीन देश के मुस्लिम लोगों को एक्सक्लूड किया गया वह मुस्लिम मेजॉरिटी नेशंस है, और इस नाते उन देशों में Muslims को धर्म के आधार पर डर है अपने देश से, ये विश्वास नहीं होता। और चौथा सबसे ज़रूरी सवाल ये है कि क्या क्या नहीं होगा CAA के आने से, क्योंकि जैसे जैसे लोकसभा इलेक्शंस और नज़दीक आ रहा है वैसे ही कई पार्टीज इलेक्शन कैंपेन्स में अलग-अलग तरीके से इस बिल को लोगों के सामने रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो सबसे पहली बात तो ये कि करंट जो India के सिटीजन्स है CAA के अंडर उनके राइट्स के साथ कोई भी छेड़खानी नहीं करी जाएगी, भले वह किसी भी religion, caste, creed, sect, ethnicity या रेस से बिलोंग क्यों ना करते हो। तो अगर आप एक प्रॉपर सिटीजन है तो आपको देश से कोई बाहर नहीं निकालेगा।
दूसरी बात ये कि India के तीन जो पड़ोसी देश के लोग हैं उनके लिए ये CAA कोई ओपन इनविटेशन नहीं है कि जो मर्जी आ जाओ सबको citizenship मिलेगी, बल्कि 31 दिसंबर 2014 कट ऑफ डेट है, यानी कि इस दिन से पहले जितने भी लोग already as a refugee India में आ चुके हैं सिर्फ उन्हें citizenship देने की बात की गई है। तीसरा, CAA को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करवाने के लिए आर्टिकल 14 को खींचा जा रहा है, जो इक्वलिटी बिफोर लॉ के बारे में बात करता है। इंटरेस्टिंगली 70 साल से इस आर्टिकल को काफ़ी तोड़ा मरोड़ा जा चुका है और इस आर्टिकल में रीजनेबल क्लासिफिकेशन की बात की गई है। चलिए एक एग्जाम्पल से रीजनेबल क्लासिफिकेशन को समझते हैं। मान लीजिए कि ये एक एप्पल का ट्री है जिसके एक साइड में एप्पल नीचे के तरफ लगे हैं और दूसरे साइड में ऊपर के तरफ। अब ए और बी दोनों को ही इक्वल हाइट की सीढ़ी दी गई है एप्पल्स तोड़ने के लिए। अब ए तो पहुंच गया, पर बेचारा बी को एप्पल मिल ही नहीं रहा है क्योंकि उसके साइड में एप्पल ऊपर की तरफ है। इस केस में अगर हम उसे लंबी सीढ़ी देंगे तो क्या इनइक्वलिटी होगी? आपको क्या लगता है? कमेंट्स में बताना जरा। इसी चीज को कहते हैं रीजनेबल क्लासिफिकेशन, यानी कि अगर रीजनेबल जस्टिफाइड ग्राउंड्स है तो जो लोग हिस्टोरिकली डिस्क्रिमिनेटेड है उन्हें एक्स्ट्रा एडवांटेज दिया जा सकता है। तो citizenship देने के मामले में अगर स्टेट गवर्नमेंट क्राइटेरिया सेट कर रही है तो वह ऐसा बिल्कुल कर सकते हैं और इस ग्राउंड पे ये एक्ट अनकॉन्स्टिट्यूशनल तो नहीं है। बहुत से ऐसे डेवलप्ड नेशंस हैं जो अनकंडीशनली citizenship प्रोवाइड नहीं करते हैं। मॉडर्न India में तिब्बत, श्रीलंका, उगांडा, बांग्लादेश, इन सभी नेशंस के रेफ्यूजीज को असाइलम दिया है। तो बेसिक ह्यूमन राइट्स के प्रति जो India का कमिटमेंट है वह पोजीशन CAA के आने से बिल्कुल नहीं बदलेगा। आपका इस विषय पे क्या मानना है ये हमें कमेंट्स में ज़रूर लिखिए। और video के ज़रिए अगर आपको CAA पूरे तरीके से समझ में आया ना तो इसे अपने दोस्तों को भी भेजो ताकि उन्हें भी समझ में आए। और पसंद आए तो इसे लाइक भी करना और चैनल को सब्सक्राइब कर हमेशा CLAT से जुड़े हर एक इंपॉर्टेंट current affairs के साथ में जुड़े रहे और उन्हें मिस ना करें। Thanks for watching.